Hello everyone, welcome again to learn with Dhritiman. तो देखिए, हम लोग कर रहे हैं सेवन्थ क्लास के क्वेश्चन आंसर, जिसमें आज हम सिक्स क्लास को complete कर लेंगे। हालांकि एक वीडियो जो है वो मैंने बनाया था और वहां पर हम लोगों ने 26 क्वेश्चन complete कर लिए थे, तो आज ये चैप्टर जो है वो complete हो जाएगा। तो आप लोग तैयारी कर रहे हैं सेकंड ग्रेड की, फर्स्ट ग्रेड की, तो देखिए ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल हल्के में ना लें। जिस तरीके से आप लोगों ने reet की तैयारी की थी और आपने बहुत अच्छे मार्क्स गेन किए थे, उसी तरीके से यहाँ पर भी आप करिए। तो जिन बच्चों ने कोर्स लिया हुआ है तो उनकी पढ़ाई जो है वो बहुत अच्छी चल रही है, क्योंकि रेगुलर जो हैं वो लोग पढ़ाई से जुड़े हुए हैं और राजस्थान का जो इतिहास है वो पूरा ही होने वाला है। तीन चार टॉपिक जो हैं वही बाकी रह गए हैं और आप लोग भी लगातार पढ़ाई करते रहिए। और यदि कोई बच्चा कोर्स लेना चाहता है तो जल्दी ही लीजिए, उसकी वजह ये है क्योंकि आप लोग पीछे रह जाओगे, ठीक है। और बाद में आप लोग कोर्स खरीदोगे तब आपके पैसे भी खर्च होंगे और समय जो इतना मूल्यवान है वो आपके पास नहीं रहेगा। और फर्स्ट paper के बाद आपको सेकंड paper भी करना होगा, तो उसके लिए भी आपको समय रखना है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बार-बार इस चीज़ को बोलती हूँ कि कोर्स यदि आप लेना चाहते हैं तो अभी लें। तो चलिए उसके आगे ही बढ़ते हैं। महाराणा प्रताप का शासनकाल रहा। महाराणा प्रताप का शासनकाल रहा 1572 ईस्वी से पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी तक, ठीक है, याद रखिएगा। 1572 ईस्वी में राज सिंहासन पर बैठते हैं और पंद्रह सौ सत्तानवे में इनकी मृत्यु हो जाती है, तो इनका शासनकाल 1572 से पंद्रह सौ सत्तानवे तक रहा है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। महाराणा प्रताप का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म होता है 9 मई 1540 को कुंभलगढ़ में और राजगद्दी पर बैठते हैं 1572 को, ठीक है। 28 फरवरी 1572 को इनका राज्याभिषेक होता है और उसके बाद पंद्रह सौ सत्तानवे में इनकी मृत्यु हो जाती है। महाराणा प्रताप के माता-पिता का क्या नाम था? महाराणा प्रताप के माता-पिता का क्या नाम था? तो इनकी माता का नाम था जयंताबाई और इनके पिता का नाम था राणा उदय सिंह। नेक्स्ट देखिए, राणा प्रताप का राज्य अभिषेक कब हुआ? राणा प्रताप का राज्य अभिषेक कब हुआ? तो यह 28 फरवरी 1572 ईस्वी को हुआ था। इसी दिन जब इनके पिता की मृत्यु हो गई थी और उसी दिन ही इनका राज्याभिषेक होता है। महाराणा प्रताप ने कृषि और वनों के विकास के लिए कौन सी पुस्तक लिखवाई? महाराणा प्रताप ने कृषि और वनों के विकास के लिए कौन सी पुस्तक लिखवाई? तो इन्होंने मानव अधिकारों का हमेशा ध्यान रखा और इन्होंने विश्व वल्लभ नामक एक पुस्तक लिखवाई। याद रखना है, विश्व वल्लभ नामक पुस्तक किसने लिखवाई? महाराणा प्रताप ने।
बीकानेर के राय सिंह, बीकानेर के राय सिंह का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म 20 जुलाई 1541 ईस्वी को हुआ था। ठीक है, बीकानेर के राय सिंह का जन्म कब होता है? 20 जुलाई 1541। नेक्स्ट देखिए, बीकानेर के राय सिंह के पिता का क्या नाम था? बीकानेर के राय सिंह के पिता का नाम था राव कल्याण मल। तो इनके बड़े बेटे थे राय सिंह। बीकानेर के राय सिंह का राज्य अभिषेक कब होता है? तो इनका राज्य अभिषेक 1574 ईस्वी में हुआ था। वहीं हमने देखा था कि इनसे दो वर्ष पहले 1572 में राज्य अभिषेक होता है महाराणा प्रताप का। ठीक है, 1572 में महाराणा प्रताप का, 1574 में बीकानेर के राय सिंह का राज्य अभिषेक होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 35, राजपुताने का कर्ण किसे और क्यों कहा जाता है? राजपुताने का कर्ण किसे और क्यों कहा जाता है? तो दानशीलता के कारण बीकानेर के राय सिंह को राजपुताने का कर्ण कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए 36 क्वेश्चन, बीकानेर के जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? बीकानेर के जूनागढ़ का निर्माण करवाने वाले थे बीकानेर के राय सिंह और यहीं पर इस पर राय सिंह प्रशस्ति लिखवाई। क्वेश्चन 37, राय सिंह के प्रसिद्ध ग्रंथों के नाम क्या हैं? तो इनके नाम बताइए। राय सिंह के प्रसिद्ध ग्रंथों के नाम हैं राय सिंह महोत्सव और ज्योतिष रत्नमाला। याद रखिएगा, राय सिंह महोत्सव और ज्योतिष रत्नमाला। नेक्स्ट देखिए 38 क्वेश्चन, मिर्जा राजा जय सिंह आमेर की गद्दी पर कब बैठे? मिर्जा राजा जय सिंह आमेर की गद्दी पर कब बैठे? तो 1621 ईस्वी में ये आमेर की गद्दी पर बैठते हैं और आमेर को अपनी राजधानी बनाते हैं। मिर्जा राजा जय सिंह किन मुगल शासकों के दरबार में रहे? तो देखिए यहाँ पर जहांगीर के शासनकाल में रहे, शाहजहां के शासनकाल में रहे और औरंगजेब, इन तीनों मुगलों शासकों के दरबार में रहे मिर्जा राजा जय सिंह। आमेर का शासक बनने के बाद मिर्जा राजा जय सिंह को जहांगीर ने किस अभियान पर भेजा था? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, चाहे आपका फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम हो, सेकंड ग्रेड का एग्जाम हो, तो इंपॉर्टेंट है ये सभी क्वेश्चन, याद रखिएगा। आमेर का शासक बनने के बाद मिर्जा राजा जय सिंह को जहांगीर ने किस अभियान पर भेजा था? तो उन्होंने अहमदनगर का जो मलिक अंबर था उसके विरुद्ध अभियान पर भेजा था। तो ये सबसे पहला अभियान होता है अहमदनगर का, जहांगीर मिर्जा राजा जयसिंह को भेजते हैं।
मिर्जा राजा जय सिंह के राजकवि बिहारी ने सोलह ईस्वी में किसकी रचना की? मिर्जा राजा जय सिंह का राजकवि कौन है? बिहारी। एक तो ये क्वेश्चन हो गया। और राजकवि बिहारी ने सोलह ईस्वी में बिहारी सतसई की रचना की। ठीक है, याद रखेंगे इस चीज को। मिर्जा राजा जय सिंह को मिर्जा की उपाधि किसने दी? तो इनको मिर्जा की उपाधि जो है वह शाहजहां ने दी थी। याद रखिएगा, सबसे पहला अभियान मिर्जा राजा जयसिंह जो है जैसे ही शासन संभालते हैं आमेर का, तो सबसे पहले जो है जो मुगल बादशाह होता है जहांगीर, तो उनको सबसे पहले अहमदनगर के मलिक अंबर के विरुद्ध अभियान पर भेजता है। ठीक है, लेकिन इनको मिर्जा की उपाधि किसने दी थी? इनको मिर्जा की उपाधि दी थी शाहजहां ने। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए 43 क्वेश्चन, जयसिंह चरित्र की रचना किसने की? जयसिंह चरित्र की रचना किसने की? जयसिंह के जो दरबारी कवि हैं राम कवि, एक हमने देखे थे राजकवि कौन? बिहारी थे, जिन्होंने बिहारी सतसई की रचना की, और एक और कवि हैं ये राम कवि, तो इन्होंने जयसिंह चरित्र की रचना की। महाराजा जसवंत सिंह का जन्म कब हुआ? महाराजा जसवंत सिंह का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म 1626 ईस्वी में बुरहानपुर में हुआ था। याद रखिएगा, जसवंत सिंह का जन्म 1626 ईस्वी में बुरहानपुर में हुआ। महाराजा जसवंत सिंह को महाराजा की उपाधि किसने दी? महाराजा जसवंत सिंह को महाराजा की उपाधि देने वाले थे शाहजहां। अब आपको ये चीज याद रह जाएगी कि जो मिर्जा राजा जय सिंह को मिर्जा की उपाधि शाहजहां ने दी, महाराजा जसवंत सिंह को महाराजा की उपाधि शाहजहां ने दी। ठीक है, अब कभी आप नहीं भूलेंगे क्योंकि ये दोनों उपाधियां देने वाले कौन है? शाहजहां। देवराई के युद्ध में महाराजा जसवंत सिंह ने किसका साथ दिया था? देवराई के युद्ध में महाराजा जसवंत सिंह ने किसका साथ दिया था? तो उन्होंने साथ दिया था औरंगजेब का। देखिए, पहले तो महाराजा जसवंत सिंह जब मुगलों का उत्तराधिकारी युद्ध होता है औरंगजेब, दारा शिकोह, इनके सभी भाइयों के बीच में, उस वक्त जो जसवंत सिंह थे वो किसके साथ थे? शाहजहां के साथ थे। लेकिन जयसिंह के कहने पर ये औरंगजेब के साथ हो जाते हैं। ठीक है, तो शाहजहां औरंगजेब के खिलाफ ही था। जसवंत सिंह के पिता का क्या नाम था? जसवंत सिंह के पिता का क्या नाम था? तो इनका नाम था गज सिंह। याद रखिएगा, गज सिंह के पुत्र का नाम क्या था? जसवंत सिंह।
जसवंत सिंह के प्रमुख ग्रंथ कौन कौन से हैं? जसवंत सिंह के प्रमुख ग्रंथ कौन कौन से हैं? तो देखिए, आनंद प्रकाश, सिद्धांत बोध, भाषा भूषण, प्रबोध चंद्रोदय, ये सभी ग्रंथ किसके हैं? जसवंत सिंह के हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 49, महाराजा राज सिंह प्रथम ने मुगल उत्तराधिकार युद्ध में किसका साथ दिया था? तो यहाँ पर इन्होंने औरंगजेब का साथ दिया था। औरंगजेब के साथ राज सिंह के बहुत ही अच्छे संबंध थे, लेकिन चारुमती को लेकर इनके संबंध बिगड़ जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, राज सिंह ने कहाँ मंदिर बनवाए थे? राज सिंह ने मंदिर कहाँ बनवाए थे? तो इन्होंने सिंघाड़ नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी की मूर्ति और द्वारिकाधीश की मूर्ति कांकरोली राजसमंद में, अंबा माता का मंदिर उदयपुर में। ठीक है, ये सभी कार्य किसने करवाए? राज सिंह ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 51 है, कांकरोली में राजसमंद झील का निर्माण किसने करवाया? कांकरोली में राजसमंद झील का निर्माण राज सिंह ने ही करवाया था। किसने कांकरोली में राजसमंद झील पर संस्कृत भाषा में 25 शिलाओं पर प्रशस्ति को लिखवाया, जिसे कि कहा जाता है राज प्रशस्ति? तो रणछोड़ भट्ट द्वारा यह राज प्रशस्ति लिखी गई थी, जो कि संस्कृत भाषा में थी। 25 शिलाओं पर इस प्रशस्ति को लिखवाया गया था। देश का सबसे बड़ा शिलालेख कौन सा है? तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सेवंथ क्लास हम पढ़ रहे हैं, सिक्स चैप्टर, और इतनी इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर लिखी हुई थी इस चैप्टर में कि देश का सबसे बड़ा शिलालेख है राज प्रशस्ति। ठीक है, जिसको रणछोड़ भट्ट द्वारा संस्कृत भाषा में 25 शिलाओं पर खुदवाया गया था। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 54 है, सवाई जयसिंह का जन्म कब हुआ? सवाई जयसिंह का जन्म कब हुआ? 1688 ईस्वी में हुआ था और 1699 में ये गद्दी पर बैठ गए थे। यानी इनके पिता की जो मृत्यु जैसी होती है तो छोटी सी उम्र में ही ये राजगद्दी पर बैठ जाते हैं। ठीक है, तो देखिए हमने बात की थी कि जो शाहजहां है उन्होंने मिर्जा राजा जयसिंह को मिर्जा की उपाधि दी थी, तो उसके बाद का समय आता है सवाई जयसिंह का। तो दोनों में अंतर है, याद रखिएगा। सवाई जयसिंह को सवाई की उपाधि किसने दी? तो इनको उपाधि देने वाले थे औरंगजेब। ऐसे भी याद रख सकते हैं कि मिर्जा राजा जयसिंह के बाद जो जयसिंह आते हैं वो सवाई जयसिंह है। ठीक है, तो औरंगजेब से पहले कौन थे? शाहजहां थे। तो शाहजहां ने मिर्जा राजा जयसिंह को उपाधि दी थी मिर्जा की, और उसके बाद जो आते हैं सवाई जयसिंह, इनको उपाधि देते हैं औरंगजेब।
सवाई जयसिंह ने आमेर के स्थान पर किसे अपनी राजधानी बनाया? तो मिर्जा राजा जयसिंह ने आमेर को अपनी राजधानी बनाया था और वहीं सवाई जयसिंह ने आमेर के स्थान पर अपनी राजधानी बनाया जयपुर को। सवाई जयसिंह ने नक्षत्रों की गति की गणना करने के लिए एक शुद्ध सारणी का निर्माण कब करवाया? सवाई जयसिंह ने नक्षत्रों की गति की गणना करने के लिए एक शुद्ध सारणी का निर्माण करवाया था 1725 ईस्वी में। शुद्ध सारणी का क्या नाम रखा गया? शुद्ध सारणी का क्या नाम रखा गया? इसका नाम रखा गया जीज ए मोहम्मद शाही। ठीक है, तो इनको क्वेश्चनों को बार बार देखिए, बार बार वीडियो चलाइए जिससे कि ये आपको याद हो सके। जितनी बार आप इनको देखेंगे, सुनेंगे वीडियो, उतने ही आप लोगों को ये याद रह पाएगा। और कोई भी ट्रिक नहीं होती है किसी भी चीज को याद करने की, हर चीज की ट्रिक नहीं बनाई जाती है। इनको बस समझते जाइए और सीक्वेंस में ही मैं आप लोगों को करवा रही हूँ तो बहुत अच्छे तरीके से ये आपको याद भी रह जाएंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 59, मेवाड़ के किस शासक द्वारा ब्रज से गोवर्धन नाथ की मूर्ति मूर्ति को मेवाड़ लेकर आया गया था? तो यहाँ पर महाराणा राज सिंह जो प्रथम थे वह ब्रज से गोवर्धन नाथ की मूर्ति को लेकर आए थे मेवाड़ में। सवाई जयसिंह ने ज्योतिष विद्या पर कौन सा ग्रंथ लिखा? सवाई जयसिंह ने ज्योतिष विद्या के अध्ययन के लिए जयसिंह कारिका लिखा। ठीक है, जयसिंह कारिका ग्रंथ लिखा था। नेक्स्ट देखिए, सवाई जयसिंह ने ज्योतिष के अध्ययन के लिए जंतर मंतर नाम से पांच वैधशालाएं बनवाई थी। ठीक है, याद रखिएगा, पांच वैधशालाएं बनवाई थी जयपुर में, दिल्ली में, बनारस में, उज्जैन में और मथुरा में। तो ये पांच वैधशालाओं के नाम आप याद रखेंगे। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि इनमें से पांच जो हैं वो आप याद रखें और यहाँ एक जो है जोधपुर दे दिया जाएगा और आपसे पूछ लिया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, महाराजा सूरजमल कहाँ के शासक थे? महाराजा सूरजमल कहाँ के शासक थे? तो वे भरतपुर के शासक थे। महाराजा सूरजमल के पिता का क्या नाम था? तो भरतपुर के महाराजा सूरजमल के पिता का नाम था बदन सिंह। ठीक है, और बदन सिंह जो हैं वो बिल्कुल भी शारीरिक तौर पर सही नहीं रहते थे, तो इन्होंने अपना राजपाट जो है वो अपने बेटे सूरजमल को जल्दी ही सौंप दिया था। महाराजा सूरजमल के दरबार में मुख्य विद्वान कौन से थे? महाराजा सूरजमल के दरबार में मुख्य विद्वान थे कविवर सूदन और अखेराम गर्ग। याद रखना है, कविवर सूदन और अखेराम गर्ग। तो यहाँ पर ये चैप्टर आपका complete होता है। बार बार पढ़िए, इस चीज को मैं बोलती रहती हूँ ताकि आपको ये चीजें याद हो सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.